Hello learners, welcome to my channel Enlighten Knowledge. आज हम स्टडी करने जा रहे हैं perfect competition के बारे में। पहले मैंने आपको सारे के सारी market forms बता दी हैं, जिसी का वो अगला टॉपिक है दैट इज़ perfect competition. वहाँ पर हमने कुछ उसकी Introduction एंड Assumption के बारे में पढ़ा था, लेकिन इस वीडियो में हम पूरे डिटेल से पढ़ेंगे कि perfect competition होता क्या है और इसकी क्या-क्या Features या Assumption होती है। तो आइए शुरू कर लेते हैं price determination under perfect competition. So perfect competition अब मैं आपको समझाती हूँ with the help of an example. तो हम एग्जाम्पल ले लेते हैं that you need one quire of paper to write questions of economics. यहाँ पे क्वार एक ऐसी फॉर्म है, मतलब मेजर है पेपर की क्वांटिटी का। ज़्यादातर हम 24 या 25 शीट्स को एक क्वार मानते हैं। तो वो आपको चाहिए इकोनॉमिक्स के कुछ क्वेश्चंस लिखने के लिए। बहुत सारी शॉप्स आपको मिल जाएंगी मार्केट में जो सेल कर रहे होंगे उस पेपर को इन योर सिटी। और वो क्या करते हैं, they all sell one brand of paper, कि वो एक ही ब्रांड का पेपर आपको सेल कर रहे हैं। You may buy paper from any shopkeeper. अब क्या है कि एक ही ब्रांड है, सारी की सारी शॉप से ज़्यादातर वो पेपर आपको मिल जाता है। सेम ब्रांड है तो क्या है, हर शॉपकीपर है, उनसे हम लोग क्या है उस पेपर को ख़रीद सकते हैं। You pay rupee one per quire of paper. यहाँ पे हमने स्मॉल यूनिट लिया है, तो हम आप क्या पे करते हो, वन रुपी पे करते हो उस पेपर के क्वार का। If any shopkeeper charges rupees two, अब आप क्या पे करना चाहते हो, एक रुपया। अगर दूसरा कोई शॉपकीपर है वो आपसे टू रुपीज़ मांगता है तो क्या होगा, कोई भी स्टूडेंट उससे नहीं खरीदेगा ना। आपको वो पेपर एक का मिल जाता है तो आप लोग दो रुपये क्यों खर्च करोगे, आप दूसरी मार्केट में चले जाओगे, दूसरे शॉपकीपर के पास चले जाओगे उस पेपर को ख़रीदने के लिए। तो कोई भी स्टूडेंट उसके पास तो जाएगा नहीं पेपर को ख़रीदने के लिए। इफ़ अनदर शॉपकीपर, अब एक ऐसा शॉपकीपर है जो आपको एक रुपये से भी कम में दे रहा है, वो आपको फिफ्टी पैसे में पर क्वार दे रहा है पेपर की, तो क्या होगा, आप एक रुपया भी खर्च नहीं करना चाहोगे, आप क्या है सस्ते में ही लेना चाहोगे, तो सारे के सारे स्टूडेंट उसी से ही खरीद लेंगे। अब हम एक नतीजे पर पहुंचे हैं, ये इसी वजह से क्या है, इनमें जो डिफरेंस है, ये वन का है, उससे पहले ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी, ये वन का है, ये टू है, तो दो पे कोई ख़रीदेगा नहीं, इस पे सारे के सारे ख़रीदने को तैयार हैं। तो इसके बीच में जो प्राइस आता है जिससे दोनों को ही नुकसान ना हो, दैट इज़ रुपी वन। तो हम क्या करेंगे, हर शॉपकीपर को ये पकड़ा दिया जाएगा कि आपको एक रुपये में ही वो पेपर का प्राइस आपको रखना पड़ेगा, उसको बेचना पड़ेगा। तो हम कह सकते हैं there will prevail only one price of a paper in the market, ताकि पूरा किसी का नुकसान ना हो जाए और पूरा ही किसी को फ़ायदा ना हो जाए। तो ऐसी एक मार्केट सिचुएशन बन जाती है जहाँ पे वो तय करते हैं एक सिंगल प्राइस को एक सेम ब्रांड क्वांटिटी को लेते हुए हम सिंगल प्राइस को क्या है फिक्स कर लिया जाता है, जिससे पता लगता है कि सा, सारे के सारे शॉपकीपर आपको रुपीज़ वन पे ही देने वाले हैं। तो शॉपकीपर आपको क्या करेंगे, वही प्राइस ही चार्ज करेंगे। All shopkeeper will charge that very price, तो वही प्राइस आपसे चार्ज कर लेंगे। There will be such a perfect competition among the buyers and sellers of the paper. तो इनके बीच में क्या प्रिवेल कर रहा है, that is called perfect competition. हमने जब एक ही प्राइस फिक्स कर दिया है मार्केट में और उसी को हम लोग कहते हैं कि बायर किसी के भी पास जाकर उस चीज़ को ख़रीद सकता है, उसको कोई नुकसान नहीं होगा, और जो शॉपकीपर है उसको क्या है बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नहीं होगा और बहुत ज़्यादा लॉस नहीं होगा। तो that situation in the market is called as perfect competition, जहाँ पर क्या है कि कोई शॉपकीपर अपने खुद से आ, किसी प्राइस को चेंज नहीं कर सकता, वो प्रिवेलिंग प्राइस से ज़्यादा नहीं ले सकता, कम नहीं ले सकता, सिर्फ और सिर्फ हम क्या है एक सिंगल प्राइस है जिसको हम लोग डिटरमिन करते हैं perfect competition के अंडर। तो ये डेफिनेशन हमारे पास आ चुकी है perfect competition की। दस perfect competition एक ऐसी सिचुएशन है मार्केट की जिसमें लार्ज नंबर है Buyers and Sellers का, they are selling homogeneous product, मतलब एक जैसा ही प्रोडक्ट सभी के सभी सेल कर रहे हैं। एंड द प्राइस, और प्राइस कौन तय करता है, that is decided by the market forces, that is called industry. मतलब हम लोग क्या है डिमांड एंड सप्लाई कर्व से एक प्राइस को तय करते हैं, जो इंडस्ट्री हमें आगे क्या है बताती है, तो वो फिक्स करती है इंडस्ट्री, और सभी फर्म्स क्या है वही Same Price को ही चार्ज करती है to sell their product. In other words there prevail, वहाँ पे क्या प्रिवेल करता है, सिर्फ और सिर्फ एक प्राइस ही प्रोडक्ट का इन द एंटायर मार्केट। हर मार्केट में चले जाओ उस चीज़ का आपको एक ही प्राइस होगा। और एक और सिचुएशन है यहाँ पर कि that they are selling homogeneous product, वो लोग क्या है एक जैसा ही प्रोडक्ट जब सेल कर रहे हों तो उसका प्राइस क्या है सेम रहेगा, और आपको बहुत ज़्यादा Sellers मिल जाएंगे और उस चीज़ के बहुत ज़्यादा Buyers भी मिल जाएंगे। तो ये तो था इसकी Introduction. नेक्स्ट हम पढ़ लेते हैं Assumptions या फिर Features of Perfect Competition. क्या क्या हाँ इसके Features होते हैं, क्या क्या हम लोग Assumptions ले सकते हैं। So first is large number but small size of buyers and seller. अब यहाँ पर क्या कहा गया है, लार्ज नंबर तो है, Buyers and Seller दोनों बहुत ज़्यादा एग्जिस्ट करते हैं, but small size of buyers and seller, छोटा साइज है। इसका मतलब क्या कि अगर एक बायर दो बायर नहीं भी लेते ना कोई सामान तो मार्केट को कोई असर नहीं पड़ता, या एक सेलर या दो सेलर नहीं आते, मार्केट से एग्जिट कर जाते हैं तो भी किसी को कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता।
The number of buyers and seller, number तो बहुत ज़्यादा है बायर एंड सेलर के, they are very large, but each buyer and seller is so small, वो अपने साइज में इतना छोटा है in comparison with the entire market of the product that by changing the quantity of the product and sold by him he cannot influence its price. अगर मैं एक सेलर हूँ तो मैं क्या करती हूँ, प्रोडक्ट की क्वांटिटी को चेंज कर लेती हूँ या फिर कुछ भी ज़्यादा बेच दिया कम बेच दिया, तो उससे मेरा जो प्राइस है ना उसको मैं इन्फ्लुएंस नहीं कर पाऊँगी क्योंकि मैं अकेली ऐसा काम कर रही हूँ। तो that they will not change influence their prices, उसके प्राइस को कोई भी इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता है perfect competition में, क्योंकि मेरा साइज़ ही बहुत स्मॉल है। मेरे एक जने से कुछ करने से या उस मार्केट में एग्जिट या एंटर करने से किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अ सेलर सेल्स वो स्मॉल अ क्वांटिटी, वो क्या करता है, एक सेलर है ना बहुत छोटी क्वांटिटी सेल करता है टोटल सप्लाई में से। और देखो टोटल सप्लाई perfect competition में बहुत ही ज़्यादा होती है और उसके बीच में क्या है, बहुत ज़्यादा मार्केट्स हैं, छोटे-छोटे जो मार्केट्स बने हुई हैं वो क्या है, थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी ये सेल कर रहे हैं, ये थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी सेल कर रहे हैं। तो टोटल सप्लाई को तो वो लोग नहीं ना सेल कर सकते, इतनी सारी टोटल सप्लाई है। तो हर जो मार्केट है वो कुछ स्मॉल पोर्शन टोटल सप्लाई का सेल कर रही है। अगर वो विदड्रॉ भी हो जाता है, मतलब मार्केट से चला भी जाता है, तो टोटल सप्लाई पर कोई भी असर नहीं पड़ने वाला, विल नॉट फॉल, इतनी वो फॉल नहीं करेगी अगर ये है, ये लाइन पूरी की पूरी विदड्रॉ कर गई, ये सारी क्या है विदड्रॉ कर गई है मार्केट से, तो क्या होगा, वो पूरी इंटायर मार्केट को इन्फ्लुएंस नहीं करेगी। जो भी सप्लाई है, the total supply that will not fall, इतनी नहीं फॉल कर जाएगी कि लोगों को अपना प्राइस क्या है ज़्यादा चार्ज करना पड़े, क्योंकि वो लोग क्या है इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते हैं प्राइस को। और if a seller supplies the entire stock of the product, अब देखो ये बॉक्स ले लेते हैं, इस सेलर ने क्या किया, सारा का सारा जितना लिया था ना, जो, अ, सप्लाई पीछे से ली थी, सामान लिया था, वो क्या करता है, सारा का सारा बेच देता है। अब बेच दिया, उसको क्या है, अ, स्टॉक सारा का सारा जो उसने प्रोड्यूस किया था बेच दिया, तो टोटल सप्लाई विल नॉट राइज। तो क्या होगा, टोटल सप्लाई तो वहीं के वहीं खड़ी रहेगी, तो वो प्राइस को क्या है कम नहीं कर देंगे। अगर एक सेलर कुछ कर रहा है तो प्राइस बिल्कुल भी इन्फ्लुएंस नहीं होगा, भले वो क्या है विड्रॉ हो जाता है, भले अपना स्टॉक पूरा का पूरा दे देता है, प्रोड्यूस करके अपना प्रोडक्ट पूरा इंटायर स्टॉक बेच देता है, तब भी प्राइस को कोई भी इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता है। अंडर perfect competition कोई भी फर्म इन्फ्लुएंस नहीं कर सकती मार्केट प्राइस को अपनी प्रोडक्ट की क्वांटिटी को चेंज करके। लाइकवाइज एन इंडिविजुअल बायर, अब मैं बायर की बात करती हूँ, एक इंडिविजुअल बायर है, he buy such a small quantity of total supply. कुछ सामान वो घर पर लेकर आया, टोटल सप्लाई में से कुछ उसने खरीद लिया और उस खरीद की वजह से भी उसका जो प्राइस है मार्केट में जो चल रहा है उसको तो वो इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता, प्राइस को चेंज नहीं कर सकता बाय चेंजिंग इट्स डिमांड। अपनी डिमांड को भले वो बढ़ाए भले वो घटाए, इससे जो प्राइस है वो बिल्कुल भी चेंज नहीं होता। यहाँ पर आपको बस एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि साइज़ इंटायर मार्केट की अगर बात की जाए ना, तो हमारा जो बायर एंड Sellers का साइज़ है वो बहुत ज़्यादा छोटा है कि वो पूरे के पूरे मार्केट के प्राइस को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता अपनी क्वांटिटी को लेते हुए। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान पे रखनी है। सेकंड पढ़ते हैं, सेकंड इज़ Homogeneous Products, मतलब वो एक जैसे प्रोडक्ट ही सेल कर रहे हैं। अदर अजम्पशन है Perfect Competition की that they are selling homogeneous units of a given product. अब दो कंपनीज की बात कर लेते हैं। Unit sold by Ram and company exactly similar to the unit sold by Shyam and company. जितना जो यूनिट ये कंपनी क्या है सोल्ड कर रही है वही ये कंपनी भी सोल्ड कर रही है, सेम ब्रांड है उनका। कॉन्सिक्वेंटली बायर क्या है, दोनों में से किसी के पास चला जाए उसको प्राइस भी सेम लगने वाला है और ब्रांडिंग भी सेम मिलने वाली है। Buyers have no reason to prefer the product of one seller to the one of another seller. अब मैं ये थोड़ी कहूँगी कि मैं इसके पास चली जाऊँ तो मुझे कम प्राइस पे दे देगा या इसका ब्रांड वैल्यू बहुत ज़्यादा क्वालिटी अच्छी है। जब प्रोडक्ट ही सेम है, ब्रांडिंग ही सेम है और प्राइस भी सेम है, तो मैं दोनों में से किसी के पास भी चली जा सकती हूँ। उनमें दोनों में क्या है, कोई प्रेफरेंस नहीं ले सकती। Because of large number of Sellers and homogeneous product, ये इसका रीज़न क्या होता है कि बहुत ज़्यादा क्या है, Sellers हैं प्रोडक्ट को बेचने वाले भी बहुत हैं और ख़रीदने वाले भी बहुत हैं। And homogeneous product, a firm operating under the condition of perfect competition is merely a price taker not a price maker. तो फर्म जो कि एग्जिस्ट कर रही है मार्केट में वो क्या है, प्राइस टेकर है, उसको सिर्फ प्राइस क्या है लेना है, प्राइस मेकर नहीं है। कभी वो प्राइस को बना नहीं सकती है कि मैं इस बंदे से ज़्यादा प्राइस चार्ज कर लूँ या उससे कम चार्ज कर लूँ। He is just a price taker. This is the important thing. Perfect competition में आ जाता है कई एमसीक्यूज में भी that perfect competition में क्या है, एक फर्म है जो वो क्या है, प्राइस टेकर है, ना कि price maker. Third point is perfect knowledge. Buyers and seller पूरे अच्छे तरह से अवेयर होते हैं कि क्या प्राइस मार्केट में चल रहा है। बायर्स को अच्छे से Knowledge है कि क्या प्राइस सेलर उनसे चार्ज करने वाले हैं प्रोडक्ट के, क्योंकि हर सेलर तो सेम चीज़ बेच रहा है, ऊपर से प्राइस बिल्कुल सेम है। Sellers को भी पता होता है Sellers also know well where and from which buyer they can charge more price. Sellers को भी पता होता है कि कौन से बायर से मैं ज़्यादा प्राइस बीच में से चार्ज कर सकता हूँ, उसका मतलब वो अवेयर हैं, वो चार्ज कर नहीं सकते। जस्ट क्या है, Perfect Knowledge की बात की गई है। Sellers को बायर्स के बारे में ज़्यादातर पता होता है कि ये बायर कैसा है। इस Knowledge की वजह से क्या होता है, all sellers will charge one price of one product. सभी Sellers क्या हैं, एक ही प्राइस चार्ज करते हैं from any buyers, from all buyers, मतलब सभी बायर से विदाउट एनी डिस्टिंक्शन, किसी भी भेदभाव ना करते हुए कोई भी, वो क्या है, Same Price में ही सभी को सामान देते हैं, क्योंकि बायर को भी सारा कुछ पता है, Perfect Knowledge है, और सेलर को भी सारा कुछ पता है। So therefore there is no uncertainty in the market. कोई भी अनसर्टेनिटी की कंडीशन नहीं होती है मार्केट में। सभी को अपना Perfect Knowledge होती है, सभी को पता होता है प्राइस के बारे में। फोर्थ पॉइंट है free entry and exit of firms. Perfect competition के अंदर long run period of time में जब हमारे पास बहुत टाइम पीरियड है तो क्या होता है, कोई भी फर्म एंटर कर सकती है इंडस्ट्री में और कोई भी ओल्ड फर्म विदड्रॉ कर सकती है फ्रॉम द इंडस्ट्री, इंडस्ट्री से बाहर जा सकती है। कोई भी लीगल आपको रिस्ट्रिक्शंस नहीं है एंट्री लगाने के लिए। अब मुझे मार्केट खोलनी है तो मैं क्या पैसा है मैं मार्केट खोल लूँगी, कोई लीगल एक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, या गवर्नमेंट से मुझे कोई लीगल रिस्ट्रिक्शंस या फिर सोशल रिस्ट्रिक्शंस नहीं है कि मैं एंटर नहीं कर सकती हूँ। ठीक है, this assumption is subsidiary to the first assumption. कहते हैं ये जो Assumption हमने ली है, ज़्यादातर जो हमारी पहली Assumption थी, हमारी पहली Assumption क्या थी, there is large number of buyers and sellers. क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा बायर्स हैं, बहुत ज़्यादा Sellers हैं, तो बहुत ज़्यादा सेलर होने की वजह से कोई भी एंटर कर सकता है, कोई भी एग्जिट कर सकता है, उनकी मन मर्जी है। It is because of free entry of firms that their no number is very large. और इसके पीछे रीज़न क्या है कि बहुत सारे Sellers मार्केट में हैं, क्यों? क्योंकि कोई एंट्री की रिस्ट्रिक्शंस ही नहीं लगाई गई, कोई भी एंटर कर सकता है मार्केट में, तो एंट्री की रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, इस वजह से नंबर ऑफ Sellers बहुत ज़्यादा होते हैं मार्केट में। नेक्स्ट है फ्री फ्रॉम Checks. ये वही पॉइंट आ गया कि रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगाई जाती है with regard to buying and selling of any product. कोई भी मुझे सामान खरीदना है या किसी को कुछ भी बेचना है, उसके पीछे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई एग्रीमेंट नहीं होता है Buyers and Sellers के बीच में प्रोडक्शन, क्वांटिटी या प्राइस को लेते हो। क्यों? क्योंकि सारा कुछ तो इंडस्ट्री ही तय करके आपको बताती है। Nor have the buyers any attraction to buy. अब बायर के पास इतना भी नहीं है कि अट्रैक्शन नहीं है कि इसी बायर से मैं जाके सामान को ख़रीदूं, क्योंकि प्राइस तो उसको सेम पड़ने वाला है और गवर्नमेंट भी कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगाती है। सिक्स्थ पॉइंट है आपका Perfect Mobility.
मोबिलिटी का मतलब वही कि फ्रीली है और ईजिली है मूव करना, अपने फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन फ्री होते हैं, उनको आप लोग किसी भी जगह पर लगा सकते हो, एम्प्लॉय कर सकते हो इंडस्ट्री में that they like. No factor of production is monopolised by anyone. किसी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन पे किसी एक बंदे का अधिकार नहीं होता है। मोनोपोलाइज्ड मतलब कंट्रोल, किसी का कंट्रोल नहीं होता है प्राइस पे या उसके उस फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन पे। Each firm can get as many factors, जितने मुझे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन चाहिए मैं ले सकती हूँ। गुड्स एंड सर्विसेज को मैं कहीं भी किसी प्लेस पे भी जाकर बेच सकती हूँ। और कई बार ऐसा भी होता है कि where they are likely to fetch good price, मैं वहाँ पर भी गुड्स को सॉल्व करने जा सकती हूँ जहाँ पे मुझे लगता है कि शायद मुझे, मुझे उस चीज़ का प्राइस क्या है ज़्यादा मिल जाए, मतलब किसी और बहुत दूर अपनी प्लेस से जहाँ मुझे लग रहा है कि यहाँ पे प्राइस ज़्यादा मिल सकता है तो मैं वहाँ पर भी अपना सामान लेकर क्या है बेच सकती हूँ। Next thing is lack of transport cost. कोई भी ट्रांसपोर्ट का खर्चा प्राइस में नहीं पड़ता। ऐसा क्यों होता है? देखो प्राइस सारा का सारा सेम है, जो इधर से उधर सामान लेकर जाना है। अब मैं अगर अपने घर के बहुत पास में लेकर जा रही हूँ तो इसका मतलब क्या है कि मुझे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम पड़ेगी, बहुत दूर लेकर जा रही हूँ तो ज़्यादा पड़ेगी। और वो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट क्या है, प्राइस को इन्फ्लुएंस बिल्कुल नहीं करती। हम लोग प्राइस में उस ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को नहीं जोड़ सकते हैं। सो perfect competition के अंडर जो Transport Cost है that does not influence price of the product. Price जो फिक्स हो चुका है that is fixed, इसमें कोई भी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट या बाकी का खर्चा हम लोग इंक्लूड नहीं कर सकते। लैक होता है Selling cost. Selling cost का मतलब एडवर्टाइजमेंट, प्रमोशन, तो ये सारा कुछ क्या होता है, इस पर कोई भी खर्चा करने की ज़रूरत ही नहीं होती। इट इज़ सो बिकॉज सारी के सारी फर्म्स क्या सेल करती है, homogeneous product, hence there is no need on the part of a firm to incur selling cost. अब यहाँ पर अगर मैं मैच स्टिक की बात करूँ तो अगर एक ब्रांड की ही सारे के सारे मैच स्टिक दे रहे हैं और सारे सेलर्स उसको बेचते हैं तो इसकी मुझे एडवर्टाइजमेंट या पब्लिसिटी करने की ज़रूरत तो नहीं है ना। अगर किसी को ज़रूरत होगी वो ख़रीदेगा, नहीं ज़रूरत होगी नहीं ख़रीदेगा, तो इसके पीछे मेरी कोई एडवर्टाइजमेंट या पब्लिसिटी नहीं लगी है अगर सारे के सारे उसको Same Price पे बेच रहे हैं। नेक्स्ट इज Same Price. या आप पढ़ ही चुके हो कि जो perfect competition में होता है इंडस्ट्री प्राइस को डिटरमिन करती है, Same Price होता है। जो रेवेन्यू भी चैप्टर हमने पढ़ा है इसमें मार्जिनल और एवरेज रेवेन्यू क्या है, सेम होता है, ये वाली कर्व बनती होती थी।
तो Perfect Competition में that the firm is a price taker not price maker, कि फर्म क्या होती है, प्राइस टेकर होती है, ना कि प्राइस मेकर। तो ये आपकी हो चुकी है Introduction और ये है आपकी Assumptions, या इसको हम लोग Features भी इंक्लूड कर सकते हैं as a perfect competition. I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर कोई भी डाउट है आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, like share and comment and press the bell icon, ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.